जहाँ तक कुछ ड्रग्स हैं, India ड्रग के मामले में मैन्युफैक्चर करता है, कई एंटीवायरल हम बनाते हैं, पूरी दुनिया को सप्लाई करते हैं, बट कोई एंटी Covid ड्रग जो बहुत इफेक्टिव है आज तक कोई ड्रग अभी तक नहीं है जिसका मतलब क्लिनिकल ट्रायल में प्रूव हो गया हो, या अब तो तीन साल पुराना वायरस हो गया तो नहीं है। तो इसलिए जो है कि वह antiviral anti Covid drugs के लिए जो ब्लैक मार्केटिंग है, ये अनलाइकली लगता है कि इसमें बहुत ज़्यादा कहीं से जो है तथ्य हो। हाँ, ड्रग्स मंगाई जा सकती है क्योंकि जब भी किसी भी कंट्री में अचानक केसेस बढ़ते हैं तो वहाँ प्रॉब्लम हो सकती है, तो वह अगर उनकी कैपेसिटी नहीं है तो अगल बगल से ड्रग ले सकते हैं। जैसे पहले पहले भी हुआ था यूएस को या कई कंट्रीज़ को हमने ड्रग सप्लाई की थी, तो चाइना को भी वह सप्लाई कर सकते हैं। बट एंटीवायरल पे जो है, एंटी Covid ड्रग, वो भी एंटीवायरल जो एंटी Covid हो, ये ड्रग अभी तक कोई ऐसी जो है प्रूवन ड्रग नहीं है, तो इसलिए इसकी क्राइसिस होनी नहीं चाहिए। आज की डेट में अगर किसी की सबसे अच्छी सुरक्षा की गारंटी ली जा सकती है तो उन लोगों की जिनको एक बार Covid हुआ और रिकवर्ड हो गए। तो जो नेचुरल इन्फेक्शन है वो बहुत ही बेटर इम्यूनिटी दे रहा है। पहले हमें लगता था कि दोनों बराबर देंगे वैक्सीन में, वैक्सीन इम्यूनिटी अच्छी दे रहा था बट वो छः से नौ महीने तक ही दे रहा था, इसलिए हमें बूस्टर की जरूरत पड़ी। दूसरा, जो नए वेरिएंट आते गए, क्योंकि आरएनए वायरस है, न्यू वेरिएंट पे उनका इफिकेसी जो है बहुत ही घटती गई, धीरे धीरे घटती गई। इवन जो कुछ पब्लिकेशन है कि ऑलमोस्ट जीरो के आसपास पहुंच गया। तो कुल देखते हुए ये कहा जा सकता है, जो इंडियन ट्रेजेक्ट्री की मैं बात करूं कि आगे क्या है, सो बहुत ही अनलाइकली है कि कोई बहुत ही बड़ा वेव आके हमें परेशान करने वाला है। नंबर ऑफ केसेस के हो सकते हैं, नंबर ऑफ हॉस्पिटलाइजेशन बढ़ जाए, डेथ बढ़ जाए, क्योंकि आज की डेट तक जो भी हमारे पास एविडेंस है कि जिनको नेचुरल इन्फेक्शन हो गया वो अच्छे समय तक प्रोटेक्टेड हैं, लंबे समय तक प्रोटेक्टेड हैं और बेटर प्रोटेक्टेड हैं। तो और जिस तरीके से इन्फेक्शन सेकेंड वेव में हुआ था, उसके बाद ओमिक्रॉन इस साल जनवरी में आया, जो भी हमारे सीरो सर्वे थे सेकेंड वेव के बाद ही बता रहे थे कि करीब 68% पॉपुलेशन कंट्री लेवल पे, कुछ स्टेट में 80 टू 90% तक हो चुका था इन्फेक्शन। उसको देखते हुए कहा जा सकता है कि हम बड़ी अच्छी स्थिति में हैं।